नवस्कार दोस्तों आपका हमारे इस नए चैनल पे स्वागत है मित्रो इस चैनल का नाम है आवार वाइल्ड यानि हमारी दुनिया तो जिया दोस्तों आज हम कीबॉर्ड ओरिंटेशन कम्पेटर के हवाले से सिखे गए तो यहां यह कीबॉर्ड ओरिंटेशन हमें राजु ने प्रतान किया है और यह कीबॉर्ड ओरिंटेशन कम्पेटर द्वारा रिकॉर्डेट है आप लोग से निरोध है किर्प्या करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें बढ़ावारे हम कम्पीटर की इवर्णिंग सेरीज चलू करने बाले हैं जिहां दोस्तों मित्रो मुझे अमीद है कि आपको ये बिल्कुल पसंद आएगा मित्रो सक और शुबा होने पर आप हमें डायक कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट लिक करके ही बताएं तथा मन में किसी परकार का संसे न पाले चोंकि हैजीटेशन विकास को अब रुद्ध करती है हमारा काम ड दिस्क्रिप्शन को पढ़ ले वह आपको इन सभी सटों से अबगत करा देगा हम दिश्ट हीन ताके वेक्तितुर तथा तक्निकी ग्यान को बढ़ाने है तू यह प्रियास कर रहे हैं आप हमारे प्रियास मार्ग में साधक बने अभी तू बाधक नहीं तो धन्यबाद दो आपकी तब से कोई बाध्यकारी नहीं है आप चैनल सुस्क्राइब करते हैं तो बैल वाला बटन अविश्य दावाए ताकि नोटिविकेशन आप तक पहुश सके आप अपने ग्यान भंठार में मस्तिक्ष में ब्रोप्ति करना चाहते हैं तो अविश्य करें कॉंटेंड पसंद आने पर उसे पसंद बटन यानि लाइक या डिसलाइक अविश्य करें ना पसंद आने पर तो थन्याबा दोस्तों मीद करता हूं लेकिन मेहनत को सराएं उस पे अपनी प्रतिक्रिया अविश्य दे और मेत्रों अपने एहम को खतम करके ही आप उनक्यान की द्वार म बहुत सकते हैं ऐसे लिए इशारे से समझ जाना ही बेहत ही सरलता से आप कारी कर सकते हैं तो तन्याबा दोस्तों हम इसके साथ में ख्लाल आगे बढ़ते हैं मित्रों तो थैंक्यू फ्रैंट्स लेट उस इंचाइड इस ट्रिक्टोरियल नाव तो हम अपने फुटल को सूट दें थैंक्यू फैंट्स नमस्कार विद्यार्थियों ये की बोर्ड मैं आपके सहुलियत के लिए रिकॉर्ड कर रहा हूं इसकी बोर्ड को आप ध्यान से याद करें और इसको ध्यान से समझें वैसे तो कुछ कम्पनियों के की बोर्ड में अलग अलग कीज होती हैं पर मैं इस रिकॉर्डिंग में आपको स्टेंडर्द की बोर्ड के बारे में बताएंगा क्योंकि कुछ की बोर्ड में आपस्ट्रो के बाद बैक स्लाश की होती है मैं आपको वही की बोर्ड के बारे में बताएंगा जो सही है इसलिए आप स्टें अन्वीडिया से रिकॉर्ड करूँगा, नम्रिकल कीज मैं जो अज से रिकॉर्ड करूँगा, जो कीज इस अन्वीडिया में गलत बोलता है उसकी मैं आपको उन कीज के बाद सही आवाज सुनवाएंगा. इसको हम नहीं बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे, बोलेंगे. इसके बाद हम नूम लाइन को बोलेंगे, जो की होगी? इसको हम दो प्रकार से बोल सकते हैं, जैसा कि मैंने उपर बताया है, और इस प्रकार से भी बोल सकते हैं, जैसा कि इसके बाद हम उपर की लाइन को बोलेंगे, इस लाइन को भी दो प्रकार से बोल सकते हैं, जैसा कि मैंने उपर की लाइन को बोलेंगे, लाइन में बताया है, एक प्रकार से तो सीधा बोल सकते हैं, एक इस प्रकार से Q, W, E, R, T, P, O, I, U, Y, left racket, right racket, backslash इस लाइन को भी दो प्रकार से याद कर सकते हैं, एक इस प्रकार से Z, Z को? British, English, Mid, Z, बोलते हैं, इसलिए आप, Z ही याद करीं, इसके आगे बता रहा हूं, X, C, V, B, N, M, comma, dot, इस, dot, को, period, यानि की, full stop, भी बोलते हैं, आप कुछ भी याद कर सकते हैं, dot, या फिर, period, अब आगे, slash, right shift, या फिर, Z, X, C, V, B, slash, dot, comma, M, N, right shift, अब Q, के उपर वाली लाइन, इस लाइन को भी उन्ही लाइन की तरह बोल सकते हैं, या फिर याद कर सकते हैं, जैसा की मैंने उपर की लाइन में बताया है, जैसे, इस लाइन को बोल कर भी आगे बढ़ सकते हैं, फिर, बोलेंगे, इसके आगे बता रहा हूं, इस लाइन को बोल कर भी आगे बढ़ सकते हैं, अब आगे, इस से अगली की में ये की बोलता है, इसको आप न याद करके याद करें, इसको हम नहीं बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे, इसको आगे बता रहा हूं, अब यहाँ पर नमबर पैड याद करना होगा, नमबर उसी तरह से याद करें जैसा की नमबर पैड में दिया गया है, ये मैं जोज़ से रिकॉर्ड करूंगा, पहले नमला की डब आएंगे, इससे नमला कान होगा, नमबर पैड की तरह होती है, इस कीज में बस इतना अंतर है, की इसमें 0 की कीज 8 के नीचे होकर, ये 1 के नीचे होती है, इसको वैसे ही याद करें जैसा मैं बता रहा हूँ, इस नमबर पैड में कुछ की बड़ी होती है, इसको मेरी बताई हुई जगह पर ही याद करें, अब यहाँ पर नमला की डबाएंगे, जो की नमला काफ बोलेगा, इसलिए आप नमला की डबाएंगे, क्योंकि आप की याद कर रहे हैं, इसके बाद करेंगे, इसमें आप के बाद से याद कर लें, क्योंकि यदि मैं इसमें के बाद से लगाता हूँ, तो आप लोग संदेह में हो जाएंगे, पाँच की की पाँच ही रहेगी, यह की भी वैसे ही रहेगी, यहाँ पर आप करेंगे, क्योंकि आप याद कर रहे हैं, इसके बाद आप याद करेंगे, इन कीज के साथ शिफ के साथ या लगाना न भूलें, जैसे शिफ के साथ एशिफ के साथ से लेकर शिफ एल तक, शिफ सेमी कोलन कोलन, शिफ अपास्ट्रफी, कोट, शिफ एंटर, एंटर, शिफ यू, से, तक, यहाँ पर कुछ कीज पूरी नहीं बोलती है, जैसे लेस ग्रेटर, इसको हम पूरा याद करेंगे, इसको आप नहीं याद करेंगे, इसको आप याद करेंगे, याद करेंगे, इसको आप याद करेंगे, वैसे तो मैंने ये की बोर्ड अपने शब्द और वाख्ये का सही चयन करने की कूशिश की है, यदि फिर भी इसकी बोर्ड में कोई कमी है, आप सभी अध्यापक जो भी इसकी बोर्ड को अपने शब्द को सिखाएंगे, मेरे को क्षमा करने का कश्ट करें, विद्यार्थी के परिपेक्षे में, यदि ये की बोर्ड आपके समझ में नहीं आ रहा है, तो अपने अध्यापक से समपर करें, ये जरूरी भी है कि आपके समझ में नहीं आए, क्योंकि कहीं कहीं पर इसकी बोर्ड में अंग्रेजी के शब्द का प्रयोग किया गया है, या फिर अलग-अलग सौफ्टवेर का प्रयोग किया गया है, इसकी बोर्ड को सब ही विद्यार्थी अच्छे से याद करें, क्योंकि वे सब ही जो इसकी बोर्ड को याद कर रहे हैं, वे है या तो blind हैं या फिर partially हैं, इसकी बोर्ड के याद करने के बाद आप computer को चलाने में काफी हद तक सुगमता महसूस करेंगे, क्योंकि जो विद्या पर थी माउस नहीं चला पाएंगे वे इसके सहारे ही अपना काम कर पाने में सक्षमता महसूस करेंगे। वैसे तो ये की बोर्ड आपको यदी बिना किसी अध्यापके समझ में आ जाता है तो मुझे लगेगा कि मैंने इस की बोर्ड को बनाने में जो अपने शब्द और वाक क्यों का चैन किया है वे ये काफी हद तक सही है अगर फिर वी समझ में नहीं आ रहा है तो आप पूछने में हिच की चाय नहीं आपको ये की बोर्ड अच्छे से याद हो जाए ऐसी मेरी आशा ही नहीं बलकि पूरी उम्मीद है धन्यवाद